तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस torch के अंदर जो वायर के कनेक्शन है सारे हमारे हटे हुए हैं। ये ट्रांसफार्मर अलग है, ये लाइट का कनेक्शन अलग है। हो कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये हमारा नौ ज़ीरो नौ का है। तो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने जोड़ा है। ये जो हमारी सिल्वर वाली और दोस्तों, Technical jugaad Hindi channel के एक नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
नमस्कार।
मेरा नाम है राज और आज की video के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास एक kisan torch आई हुई है repairing के लिए। अब इस torch की हालत आप देख लो किस तरीके से है, क्योंकि मेरे पास कुछ इसी कंडीशन में ये torch आई हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस torch के अंदर जो वायर के कनेक्शन है सारे हमारे हटे हुए हैं। ये ट्रांसफार्मर अलग है, ये लाइट का कनेक्शन अलग है। तो इस तरीके से ना इसके अंदर कनेक्शन हमारे सारे हटे हुए हैं। उसका कारण ये है कि जिस भी कस्टमर की ये torch थी तो उन्होंने घर पे खुद से इसको रिपेयर करने की कोशिश करी, लेकिन जब बाद में उनको कुछ भी समझ में नहीं आया तो उसके बाद ये torch मेरे पास repairing के लिए आई हुई है। अब इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको कनेक्शन करने हैं, किस तरीके से आपको इसके वायर को जोड़ना है। तो सब कुछ मैं एक एक चीज़ step by step full detail से आपको बताने वाला हूं। तो video को भाई आप शुरू से एंड तक देखें। और video को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको हमारी ये video पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करें, अदरवाइज video को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए video कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके अंदर जो लाइटें लगी हैं इन लाइटों को हमें चेक कर लेना है। अब इन लाइटों को हम सबसे पहले चेक करेंगे कि भाई ये लाइटें हमारी सही हैं कि ख़राब हैं। तो इसे चेक करने के लिए ये आप देख सकते हो कि मेरे पास ये मेरा टेस्टिंग डिवाइस है। इस टेस्टिंग डिवाइस की मदद से पहले हम ये सारी चीज़ें कंफर्म कर लेंगे, क्योंकि बाद में पता चला आपने कनेक्शन कर लिया है और इनकी लाइट वगैरह ख़राब है, तो ये काम आपको पहले कर लेना है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि यहाँ पे ये जो वायर है ये कौन सी किसकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो लाइट लगी है यहाँ पे साइड में, तो इसकी दो वायर यहाँ पे लगी हुई है। अब इसके अंदर भी वायर आपस में यहाँ पे जोड़ रखी है, तो इसलिए अब हमें इसका भी पता लगाना है कि प्लस कौन सी है माइनस कौन सी है। तो ये जो ब्लैक वाली है ये हमारी माइनस की है, एक बार इसको हम माइनस समझेंगे, और ये जो नीली वाली है इसको हम लगा देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे मैंने इसको लगाया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी लाइट जलना स्टार्ट हो गई है। इसका मतलब ये जो एलईडी हमारी बिल्कुल ओके है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारी फोकस वाली लाइट है इसको भी हमें चेक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वायर भी हमारी निकल गई है, फिलहाल कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके अंदर ये जो रेड वाली वायर है ये हमारी प्लस की है और ये दूसरा पॉइंट है ये हमारा माइनस का है, तो इसको भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें इसको इस तरीके से लगाना है इन दोनों पॉइंट पे, और आप देख सकते हो कि सामने फोकस पड़ रही है, इसका मतलब ये जो एलईडी है ये भी हमारी ओके है। तो इस तरीके से हमने ये चीजें चेक कर ली। अब उसके बाद हमें अब इसके कनेक्शन करने हैं। तो देखिए कनेक्शन करने के लिए क्या है कि इसके अंदर जो चार्जिंग सिस्टम दे रखा है वो हमारा ट्रांसफार्मर से दे रखा है, और ये बहुत अच्छी बात है। और ये जो हमारी देसी torch आती है ना, उसी के अंदर ट्रांसफार्मर चार्जिंग दे रखी होती है, बाकी तो चाइना वाले के अंदर सर्किट सिस्टम दे रखा होता है।
जो कि बहुत जल्दी खराब भी हो जाता है और उसके अंदर जो बैटरी लगी होती है वो भी बहुत जल्दी खराब होती है। यहाँ पे एक बार हम ट्रांसफार्मर को भी देख लेते हैं कि ये कितने नंबर का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये हमारा नौ ज़ीरो नौ का है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हो, ट्रांसफार्मर के ऊपर ही लिखा होता है। अब यहाँ पे क्या है कि इसके अंदर जो चार्जिंग सिस्टम दे रखा है इस ट्रांसफार्मर से दे रखा है। अब इसके अंदर क्या था कि यहाँ पे भी हमारा एक ब्रिज रेक्टिफायर की ना प्लेट लगी हुई थी जिसके अंदर इसके वायर के कनेक्शन जुड़े हुए थे। तो कस्टमर ने मुझे बताया कि हमने कनेक्शन गलत कर दिए थे, जिसकी वजह से उनका जो ब्रिज रेक्टिफायर है वो जल गया था और उन्होंने प्लेट को फेंक दिया। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है कि इस ट्रांसफार्मर से बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ेगा सबसे पहले, क्योंकि आपको पता ही है कि जब हम ट्रांसफार्मर से कोई भी चीज चार्ज करते हैं, बैटरी वगैरह बनाते हैं चार्जिंग के लिए, तो वहां पे हम ब्रिज रेक्टिफायर का यूज करते हैं। तो यहाँ पे भी हमें सेम वही प्रोसीजर अपनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम पहले एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे और उसके बाद ट्रांसफार्मर के कनेक्शन उसके अंदर करेंगे। तो देखिए किस तरीके से हमें बनाना है। तो सबसे पहले मैं डायोड को ले लेता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे चार डायोड ले लिए हैं और इन डायोड का जो नंबर है वो है I N चार हजार सात। तो इस तरीके से आपको ऐसे चार डायोड की जरूरत पड़ेगी। अब इन डायोड के अंदर क्या होता है कि ऊपर साइड आप देखोगे तो सिल्वर पट्टी आपको दिखाई देगी। तो ये जो ऊपर वाली लेग है हमारी सारी, ये माइनस की है और नीचे वाला जो सिरा आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा ब्लैक ब्लैक है सारा, ये हमारा प्लस का है। तो इस तरीके से आप डायोड के अंदर प्लस माइनस पहचान सकते हो। अब हमें क्या करना है, पहले दो डायोड को लेना है। अब यहाँ पे हमने दो डायोड को ले लिया, तो यहाँ पे जो सिल्वर वाली पट्टी है इस साइड से हम दो डायोड को इस तरीके से मोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इस साइड से मोड़ देना है, सिल्वर वाली साइड से। ये देखिए ये हमने मोड़ दिया और उसके बाद हमें दो डायोड को और लेना है। ये देखिए दो डायोड लिए हमने। अब यहाँ पे हमें इसका उल्टा करना है, यानी जो हमारा ब्लैक वाला हिस्सा है दोनों डायोड का, उसको इस तरीके से मोड़ना है और ये जो सिल्वर वाली है इसको छोड़ देना है। तो इस तरीके से हमने कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो हमारी सिल्वर पट्टी है ये हमारी अलग अलग है, जबकि इसके अंदर हमने सिल्वर साइड में जोड़ा था। ये देखिए सिल्वर साइड में हमने जोड़ रखा है। अब आपको क्या करना है, इन चारों डायोड को इस तरीके से रख के ऐसे घुमा देना है। ये देखिए इस तरीके से हम मोड़ देंगे। ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर तैयार हो गया। कुछ भी नहीं है इसको बनाने में, इस तरीके से बड़े आराम से आप बना सकते हो। ये देखिए ये हमारा हो गया यहाँ पे, और ये जो है इसको हम यहाँ पे इसके साथ जोड़ देंगे। ये देखिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर कनेक्शन किस तरीके से करने हैं, तो कनेक्शन करने के लिए देखिए इसके अंदर क्या है कि जब हमने इस तरीके से जोड़ा है तो यहाँ पे ये जो ट्रांसफार्मर है इसकी दो वायर को आपको पीली पीली वायर को एक साथ ऐसे जोड़ लेना है, कहीं आप बाद में कंफ्यूज हो जाओ। इस वायर को आपको एक साथ ऐसे जोड़ लेना है और ये जो एक वायर है इसको ऐसे रख देना है। अब इसको आप कहाँ पे जोड़ोगे, देखिए किस तरीके से आपको जोड़ना है।
ये जो आपका इस साइड में है, एक देखिए यहाँ पे सिल्वर पट्टी आपको दिखाई दे रही है, एक साइड में सिल्वर पट्टी और दूसरी साइड आपको ब्लैक वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है। उसी तरीके से यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे हमारा ये ब्लैक हिस्सा है और यहाँ पे सिल्वर पट्टी है। तो यहीं पे हमें इस वायर को जोड़ना है। आप कोई सी भी वायर किसी साइड भी जोड़ सकते हो, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं एक बार वायर को जोड़ लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने ट्रांसफार्मर वाली वायर को ब्रिज रेक्टिफायर के दोनों लेग पे जोड़ दिया है। थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखाना चाहूंगा ताकि आप अच्छे से समझ सको, क्योंकि यहाँ पे अगर आपने गलत कनेक्शन कर दिए तो ये हमारा सर्किट काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे क्या करा कि ये जो दोनों पीली वाली वायर है ट्रांसफार्मर वाली, इसको मैंने यहाँ पे जोड़ा है। ये देखिए एक साइड तो हमारा डायोड का ये माइनस वाला पॉइंट है और एक साइड हमारा प्लस वाला पॉइंट है। तो यहाँ पे एक वायर को यहाँ पे जोड़ दिया। इसी तरीके से ये देखिए ये एक तरफ हमारा ये माइनस पॉइंट है और एक तरफ डायोड का प्लस वाला पॉइंट है। तो यहाँ पे मैंने नीली वाली वायर को जोड़ दिया। तो इस तरीके से आपको वायर के कनेक्शन करने हैं। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास दो पॉइंट बचते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो बैटरी की वायर लगेगी, तो यहाँ पे देखिए इस साइड भी सिल्वर पट्टी है और इस साइड भी सिल्वर पट्टी है। तो ये माइनस वाले पॉइंट है, तो यहाँ पे हमें बैटरी की प्लस वाली वायर को लगाना है। और यहाँ पे देखिए ये ब्लैक साइड है और ये भी डायोड का ब्लैक साइड है, तो यहाँ पे हमारी बैटरी की प्लस वाली वायर लगेगी। लेकिन इसको आपको सीधा नहीं लगाना है, यहाँ पे हमें एक और डायोड लगाने की जरूरत पड़ेगी। तो चलिए वो भी मैं आपको दिखा दूं किस तरीके से हमें लगाना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे इसको सीधा बैटरी की वायर को नहीं जोड़ना, आपको यहाँ पे एक और डायोड की जरूरत पड़ेगी। तो इस डायोड को हम कहाँ पे लगाएंगे, हम इस डायोड को लगाएंगे इस साइड में। ये देखिए जहाँ पे हमारी दोनों सिल्वर पट्टी है ना, यहाँ पे इस साइड में हम इसको लगाएंगे। तो देखिए किस तरीके से लगाना है इसको, हम यहाँ पे इस साइड में इसको इस साइड से लगाएंगे। ये देखिए ये जो हमारी ब्लैक वाला हिस्सा है इस साइड में रहेगा और ये जो सिल्वर पट्टी हमारी आगे की तरफ रहेगी। तो एक बार मैं इसको सोल्ड कर लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको जूम करके दिखाता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे डायोड को जोड़ लिया है। एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा, तो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने जोड़ा है। ये जो हमारी सिल्वर वाली पट्टी है, आप देख सकते हो ये जो सिल्वर वाली पट्टी है, तो यहाँ पे मैंने एक डायोड को और जोड़ा है और इसका भी जो सिल्वर वाला हिस्सा है यानी माइनस वाला हिस्सा आगे की तरफ है। तो अब हमें क्या करना है, इस तरीके से जोड़ने के बाद ये जो एक्स्ट्रा लेग है इसको हम कट कर देंगे इस तरीके से। ये मैंने इसको कट कर दिया है, इसको भी हम कट कर देंगे ताकि ये छोटा सा हो जाए बिल्कुल। ये देख लो बिल्कुल छोटा सा ये हम, हमारा सर्किट बन गया है। और इस चीज को आपको ध्यान से देखना है। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से कनेक्शन करने के बाद ब्लैक वाला हिस्सा दोनों डायोड के हमारे एक साथ जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे हमें बैटरी की माइनस वाली वायर को जोड़ना है और जो सिल्वर वाली पट्टी हमने अलग से ये डायोड लगाया है तो यहाँ पे हमें बैटरी की प्लस वाली वायर को लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे लगाएंगे। इस वायर को हम यहाँ से कट कर देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो हमारी टॉर्च है इसके अंदर से ये देखिए ये यहाँ पीछे में कोने में यहाँ से ये वायर आ रही है। तो ये हमारी बैटरी की वायर है। तो ये रेड वाली वायर जो है ये हमारी प्लस की है और जो ब्लैक वाली वायर है ये हमारी माइनस की है। तो इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे इस वायर को मैं यहाँ पे जोड़ूंगा और इस वायर को यहाँ पे जोड़ूँगा। तो एक बार मैं फटाफट सोल्ड कर लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने वायर को जोड़ दिया है। आप देख सकते हो कि बैटरी वाली प्लस वाली वायर को मैंने डायोड के इस साइड जोड़ा है और माइनस वाली वायर को यहाँ पे जोड़ा है। तो इस तरीके से ये जो हमारे ब्रिज रेक्टिफायर के कनेक्शन है ये तो कंप्लीट हो गए हैं। अब यहाँ पे हमें एक चार्जिंग एलईडी लगानी है ताकि चार्जिंग के टाइम पे वो एलईडी जले और हमें पता चले कि हाँ भाई ये हमारी बैटरी चार्ज हो रही है। तो इसके लिए आप देख सकते हो कि यहाँ पे हम इस एलईडी का यूज करेंगे और इस एलईडी के प्लस वाली लेग के अंदर हमने एक वन के का रेजिस्टेंस लगाया है और ये जो माइनस वाली लेग है इस पे हमने सिंपल वायर को ऐसे जोड़ दिया है। तो अब हम क्या करते हैं, एक बार इस पे टेप लगा दे ताकि ये आपस में टच ना हो और उसके बाद इस वायर को कहाँ पे जोड़ना है वो आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे टेप लगा लिया है। अब हमें देखिए किस तरीके से वायर को जोड़ना है। तो यहाँ पे ये जो हमारी बैटरी की प्लस वाली वायर यहाँ पे जुड़ी हुई है, ये देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो हमारी बैटरी की प्लस वाली वायर यहाँ पे जुड़ी है, तो हमें ये जो प्लस वाली वायर है इसको यहाँ पे जोड़ना है, ना कि बैटरी वाले प्लस पे। इस साइड में हम जोड़ेंगे एलईडी की इस प्लस वाली वायर को और ये जो माइनस वाली वायर है इसको हम जहाँ पे बैटरी की माइनस वायर है वहीं पे जोड़ देंगे। तो एक बार मैं इसको जोड़ लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एलईडी वाली वायर को भी कनेक्ट कर लिया। एक बार आप देख लो किस तरीके से लगाया है। तो ये जो हमारी एलईडी की प्लस वाली वायर है इसको मैंने डायोड के इस वाले पॉइंट पे लगाया है और बैटरी वाली वायर को डायोड के यहाँ पे लगाया है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और जो माइनस वाली वायर है वो हमारी एक ही जगह पे रहेगी, ये बैटरी वाली और इस एलईडी की माइनस वायर एक ही जगह पे रहेगी। तो इस तरीके से यहाँ तक हमारे जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गए। अब खाली हमारे कनेक्शन रह गए इस बटन और एलईडी के, तो वो हम आगे चल के करेंगे। तो सबसे पहले हम इतना सर्किट को चेक कर लेते हैं कि हमारे ये सर्किट काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो चलिए इसको हम पहले चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मेरे पास ये बोर्ड है और बोर्ड के अंदर आप देख सकते हो सप्लाई आ रही है। तो मैं अब इसको यहाँ पे लगाने जा रहा हूँ और ये देखिए जैसे मैंने इसको लगाया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी एलईडी जलना स्टार्ट हो गई है। इसका मतलब यहाँ पे सप्लाई आ रही है। अब चलिए दिखा देता हूँ कि कितनी वोल्टेज यहाँ पे आ रही है। मल्टीमीटर से हम चेक करेंगे। तो ये देखिए ये मेरा मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को हम डीसी 20 वोल्टेज पे यहाँ पे सेट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने सेट कर दिया है और यहाँ पे अब दोनों प्रोब से यहाँ पे हम चेक करेंगे जहाँ पे हमारी बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे ये देखिए ये बैटरी की माइनस वाली वायर को यहाँ पे हम लगा रहे हैं ये प्रोब को, और यहाँ पे बैटरी की प्लस वाली वायर है तो इसको यहाँ पे लगा रहे हैं। आप देख सकते हो जैसे मैंने इसको टच करा तो मल्टीमीटर की स्क्रीन पे हमें वोल्टेज शो कर रहा है, लगभग चार वोल्टेज के आसपास यहाँ पे सप्लाई आ रही है। इसका मतलब ये जो हमारा सर्किट है ये कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए इसके अंदर लाइट के कनेक्शन किस तरीके से करना है, इस चीज को ध्यान से देखो आप। तो इसको मैं एक बार यहाँ से अलग कर लेता हूँ। तो ये चीज हमारी होगी। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, लाइट के कनेक्शन करने हैं और बटन के कनेक्शन करने हैं। तो देखिए आपको पता ही है कि हर लाइट के अंदर दो वायर होती है, एक हमारे प्लस की एक माइनस की। तो इसके अंदर ये जो माइनस वाली वायर है और इस लाइट की जो माइनस वाली वायर है इसको पहले आपको एक साथ जोड़ लेना है। इस तरीके से हमें एक साथ इसको जोड़ लेना है। और ये जो वायर है पहले इसको मैं यहाँ पे सोल्ड कर लूँ क्योंकि ये अलग हो चुकी है। तो एक बार इसको मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को सोल्ड कर लिया है। अब देखिए आपको क्या करना है, दोनों एलईडी की जो माइनस वाली वायर है उसको एक साथ जोड़ लेना है। यहाँ पे ये माइनस की, इस एलईडी की माइनस वाली वायर ये है और इसकी ये है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, दोनों को एक साथ जोड़ लेंगे। इस तरीके से आपको जोड़ लेना है। ये जोड़ लिया मैंने। अब आपको क्या करना है, इस वायर को बैटरी की जो यहाँ पे वायर जुड़ी हुई है ना माइनस वाली, यहीं पे आपको एक साथ जोड़ देना है। ये देखिए जहाँ पे हमारी इस एलईडी की वायर और बैटरी की वायर जुड़ी हुई है माइनस की, वहीं पे आपको इस वायर को एक साथ जोड़ देना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे पहले इसको सोल्ड कर लेता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे दोनों एलईडी की माइनस वाली वायर को एक साथ ब्रिज रेक्टिफायर के यहाँ पे जोड़ दिया, जहाँ पे हमारी बैटरी की वायर जुड़ी है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे समझ आ गया। अब आपको क्या करना है, इसकी जो प्लस वाली वायर है, इस एलईडी की प्लस वाली वायर और इस एलईडी की प्लस वायर, इसको आपको क्या करना है, ये जो बटन लगी है इसके अंदर लगाना है। तो इस बटन को एक बार मैं आपको निकाल के एक बार दिखा दूं किस तरीके से आपको लगाना है। इस बटन को मैं पहले निकाल लेता हूँ इस तरीके से, ये देखिए, ताकि आपको मैं अच्छे से समझा सकूं। तो यहाँ पे इस बटन को मैंने निकाल लिया। अब आपको क्या करना है, ये जो इस एलईडी की प्लस वाली वायर है इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने निकाल लिया। और ये इसकी जो इस एलईडी की प्लस वाली वायर है इसको भी हम यहाँ, तो हम क्या करेंगे, एक तो इस वाले पॉइंट पे यहाँ पे जोड़ देंगे, ये देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे, और एक दूसरी को यहाँ पे जोड़ देंगे। और बीच वाले का कनेक्शन मैं अभी आगे चल के आपको बताऊंगा। तो मैं फटाफट वायर को जोड़ लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने दोनों एलईडी की प्लस प्लस वाली वायर को यहाँ पे बटन के दोनों साइड पे सोल्ड कर दिया है। अब ये जो बीच वाली पिन आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे हमें एक वायर का टुकड़ा लेना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि मेरे पास एक वायर का टुकड़ा है। अब इसको हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर जहाँ पे हमारी बैटरी वाली वायर जुड़ी है, यहाँ से इस वायर को सोल्ड कर देना। देखिए यहाँ पे हम सोल्ड करेंगे और इस वायर को हम इस बटन के इस वाले बीच वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इस वायर को यहाँ पे सोल्ड कर लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी मैंने वायर को जोड़ लिया है। आपको मैं एक बार दोबारा बताना चाहूँगा कि ये जो वायर है, मैंने बैटरी के जहाँ पे प्लस वाली वायर जुड़ी है, यहाँ से इस वायर को सोल्ड करके मैंने यहाँ पे रेजिस्टेंस पे जोड़ दिया है। तो इस तरीके से जो हमारे अब कनेक्शन है ये पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अब चलिए इसको हम एक बार टेस्ट करते हैं। तो ये देखिए मैं बटन को ऑन कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो हमारी ये लाइट जलने लगी, और बटन को यहाँ पे करता हूँ तो हमारी ये वाली लाइट जलने लगी है। बीच में आप कर दोगे तो ये बंद हो चुकी है। तो इस तरीके से हमारे ये सारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब चलिए इसको हम फटाफट पैक कर देते हैं। इसको पैक करने के लिए हमें क्या करना है, ये जो वायर है हमें इसके अंदर से निकालनी थी, मैंने गलती से इसके ऊपर से निकाल दी, तो इस वायर को हम इसके अंदर से निकाल के इसको लगा देते हैं। तो ये देखिए मैंने वायर को अंदर से दोबारा से सोल्ड कर लिया। अब हम इस बटन को अंदर इस तरीके से डाल देंगे, ये हमारी बटन अंदर लग जाएगी। ये देखिए इस तरीके से लग चुकी है। और उसके बाद ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है इसको भी हमें यहाँ पे कट बना हुआ है, उसी हिसाब से इसको फिट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कट बना हुआ है, तो ये वायर को हम साइड में करके इसको इस तरीके से फंसा देंगे और ये अंदर की तरफ फिट हो चुका है।
और उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो लाइट है इसको हमें यहाँ पे देखिए होल है, इस होल के अंदर इसको फिट कर देना है। इस तरीके से ये जो हमारी लाइट है ये भी हमारी लग चुकी है। और उसके बाद ये सभी वायर को ना ऐसे आपको देख लेना है। और ये जो आपका ब्रिज रेक्टिफायर है इसको थोड़ा सा आपको ऐसे डबल टेप लेनी है इस तरीके से। ये देखिए मेरे पास ये डबल टेप है, इसको हम थोड़ा सा साइड में चिपका देंगे ताकि ये इधर उधर ना हो। तो हम इसका डबल टेप का यहाँ पे यूज करेंगे। ये मैंने लगा दिया है और इस सर्किट को हम यहाँ पे चिपका देंगे। ये यहाँ पे लग चुका है। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैंने लगा दिया और ये हमारा यहाँ पे लग चुका है। और उसके बाद ये जो वायर है हमारी यहाँ तक आएगी, बस इतना काम हमारा हो चुका है। और उसके बाद ये है, इसको हमें इस तरीके से फिट कर देना है। ये देखिए फिट हो चुका है बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब ये हमारी लाइट बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है, ये साइड वाली। और चार्जिंग भी मैं एक बार आपको दोबारा से चेक करा देता हूँ। ये देखिए चार्जिंग भी हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से यहाँ पे लाइट जलना स्टार्ट हो गई है। तो इस तरीके से अगर आपकी कोई भी टॉर्च है जिसके अंदर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है बैटरी चार्जिंग के लिए, तो इस तरीके से आप कनेक्शन करके अपनी टॉर्च को दोबारा से यूज कर सकते हो। सब कुछ मैंने फुल डिटेल से आपको एक एक चीजें दिखा के जूम करके बताई है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये video पसंद आई होगी। और अगर आपको हमारी video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।